सच ही कहा गया है, ज़िंदगी एक साइंस की तरह है, जितना हम एक्सपेरिमेंट करेंगे रिज़ल्ट उतना ही बेटर मिलेगा। तो welcome back to my channel, hope आप सब अच्छे होंगे। तो ये है फोर्थ ऑफ सितंबर का दिन, ये फोर्थ ऑफ सितंबर का व्लॉग। इसमें मैं सबसे पहले सुबह का काम जो होता है, डेली का काम, वो कर रही हूँ। थोड़ा बहुत झाड़ू वगैरह, डस्टिंग, क्लीनिंग, यही सब चल रहा है। फिर मैं आ गई थोड़ा ये शौर्य के ये प्ले और ऑफिस वाले रूम में। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा डीक्लटर कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ज-, जन जिसके घर में भी बच्चे हैं ना, प्लीज़ ये काम ज़रूर करें, क्योंकि आलतू फालतू चीज़ बच्चे जमा कर लेते हैं और बहुत सारा चीज़ जमा होते जाता है। तो जो भी टूटा सामान सब है उसको डीक्लटर करना बहुत ज़रूरी है। हो सके तो, अ, क्योंकि डीक्लटर नहीं करेंगे ना तो फिर क्या होगा ना, नया नया तो सामान आते ही रहता है, तो पुराना सामान फिर वो पाइल अप होते जाएगा और फिर कचरा की तरह वो भरते जाएगा। तो ये काम मैं ज़रूर करती हूँ जब भी शौर्य नहीं रहता, क्योंकि उसके सामने करूँगी तो वो पक्का वो बोलेगा मुझे ये चाहिए वो चाहिए। फिर ये सब काम करके मैं आ गई अपना डोसा बैटर को डब्बा में भरने। सुबह सुबह ये मंगवाया था, ये सब आ गया। उसके बाद मैंने इसको डोसा को इस डब्बा में भर देती हूँ, इसी में रखती हूँ मैं जनरली। तो ये मेरा चल जाता है एक सप्ताह। तो एक सप्ताह के लिए मैंने यहाँ पे इसको डब्बा में भर के रख दिया है। फिर मैंने अपने लिए दो झटपट डोसा बना लिया। झ-, अ, दो डोसा मैं लगभग दो या तीन डोसा कभी खाती हूँ, कभी दो या कभी तीन। ये सब, अ, बना के खा लिया। फिर मैंने, अ, थोड़ा बहुत जो ग्रॉसरी ला, लाया था ना वो सब मैं थोड़ा फिल कर रही थी, क्योंकि दाल वगैरह सब मैंने भरा नहीं था। तो मैं यहाँ पे वही मूंग मसूर की दाल भर रही हूँ। और आज चूँकि खाने में बनेगा न्यूट्रीला सोयाबीन, तो वो भी उसका भी डिब्बा खाली था, तो मैंने सोचा आज ही ये सब भी भर देती हूँ, एक साथ सारा काम हो जाएगा। तो ये भी एक, अ, अनदर टास्क है। सामान लाना तो आसान है, बट होता है ना सब सामान को जमाना, सब सामान को अपनी जगह पे रखना, ये एक बहुत बड़ा टास्क है और ज़रूरी है कि आप जल्दी से सामान को भर दें। तो बस यहाँ पे सोयाबीन भी भर गया। और सोयाबीन को मैं कैसे बनाती हूँ, मैं क्या करती हूँ ना, सबसे पहले अ, जितना सोयाबीन बनाना है ना, मैंने जब लगभग, अ, मान लो जैसे कि 100 ग्राम सोयाबीन है, तो मैं क्या करती हूँ उसको पहले वे मशीन में वे कर लेती हूँ, 100 ग्राम निकाल लिया। फिर गर्म पानी बॉयल पानी को बॉयल करती हूँ, उसमें नमक और थोड़ा सा तेल डालती हूँ। तो इससे क्या होता है ना कि आप डायरेक्टली डालेंगे ना तो उतना अच्छा नहीं है, वो फेन आने लगेगा। तो मैं क्या करती हूँ, पहले अच्छे से बॉयल कर लेती हूँ पानी को, उसके बाद जो भी नापा हुआ है पा-, सोयाबीन उसको मैं डाल देती हूँ 10 मिनट, और वो अच्छे से फूल जाता है।
तो ये सब काम के साथ साथ मैं उधर पानी भी भर रही थी, क्योंकि उसमें पानी के उस जार में पानी ख़त्म हो गया था तो मैंने वो भी भर दिया। तो यहाँ पे बस यही सब चल रहा है तैयारी। अब थोड़ा उधर जब तक न्यूट्रेला सोयाबीन हो रहा था तब तक मैं इधर का दूसरी तरफ मैं कपड़ा वॉशिंग मशीन में डालने के लिए आ गई। यहाँ पे वही थोड़ा बहुत डिटॉल डालती हूँ, फिर साथ में सर्फ। ये सब काम करने के बाद, ये सब मशीन वशीन लगाने के बाद, ये सब सब सेटिंग करने के बाद फिर मैं आ गई खाना में लग गई। तो यहाँ पे छील आलू प्याज जो छील रही थी वो सब छीला मैंने। बेसिकली तैयारी कर लेने से ना क्या होता है ना कि आपका काम आसान हो जाता है। तो फटाफट मैं आलू और प्याज को छील लिया और जो भी यहाँ पे बेसिक दाल बनता है रोज़, मूंग मसूर की दाल, वो सब बना रही थी। आज का लंच में तो बनने वाला था सोयाबीन, तो यहाँ पे वही सब कर रही हूँ। आप लोग क्या बनाते हैं, क्या पसंद है? एक्चुअली मेरे घर में सोयाबीन सबको बहुत पसंद है, तो मैं अगर रोज़ भी बनाऊँ ना तब भी बच्चे दो ती, हम तीनों आदमी खा लेंगे। तो ऐसा है हमारे साथ, हम तीनों आदमी को बहुत पसंद है। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही ये सोयाबीन अच्छे से फूल गया तो इसको क्या करना है ना, स्क्वीज़ करके करके निकाल लेना है। तो जो भी पानी निकलेगा वो आप फेंक दीजिए और इस तरह से पूरा पानी उससे निचोड़ लीजिए। तो इस तरह से मैं सोयाबीन बनाती हूँ। और सोयाबीन को मैंने क्या किया ना, पहले फ्राई कर लिया। मैं आप देख सकते हैं कि कुकर में मैंने पहले फ्राई किया है, आलू और सोयाबीन दोनों को मैंने फ्राई कर लिया। और उसके बाद उसी कुकर में मैंने थोड़ा तेल डाल के जीरा और मिर्ची ये सब डाल के मैंने इसमें प्याज को डाल के फ्राई कर लिया। तो मैं आज कुकर में बना रही हूँ सोयाबीन की सब्ज़ी, आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं, क्योंकि आलू मैंने बॉयल नहीं किया था तो मैंने सोचा कि कुकर में एक सीटी लगा देंगे। तो यहाँ पे ये प्याज पक गया है, उसमें मैंने मिर्ची, हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा जीरा मसाला और थोड़ा सा धनिया ये डाला था। और इसके बाद हल्का सा पानी डाल के इसको पकाएंगे। जब तक ये पकता है फिर मैं <laughs> थोड़ा बहुत इधर उधर का काम कर लिया, क्योंकि ये सबको टाइम लगता है। तो मैंने इधर उधर जो भी काम फैला हुआ था, थोड़ा कपड़ा ये वो सब करना, तो यही ऐसी तरह बनाया। और फिर ये रात के खाना का तैयारी हो रहा है। उसके बाद तो बस सोयाबीन जो बनाया हमने खा लिया और मैंने ज़्यादा शूट क्लिप वीडियो नहीं बनाया। ये रात का खाना मैंने झटपट वाली आलू धनिया की सब्ज़ी बनाई और बस साथ में रोटी बना था, ये हमारा डिनर हो गया। तो इस तरह से आज का दिन बीता। ज़्यादा कुछ हैपनिंग नहीं था, बट हाँ जो भी किया मन से किया और पूरे लगन से किया। हर दिन को एक नया दिन समझ के ही काम करना है। ज़रूरी नहीं है कि आपका हर दिन ही बहुत हैपनिंग रहे, हर दिन ही कुछ अच्छा देखने को मिले, बट आपका एम ये होना चाहिए कि जो भी है अपना डेली के काम को भी बहुत अच्छे से करना, पूरे मन से करना और खुश होके करना। कोई बोर्ड लोड नहीं लेना, कुछ ज़बरदस्ती नहीं करना।
तो चलिए गाइज़ आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं और अभी हम लोग जा रहे हैं खाना खाने, डिनर करने। डिनर में बना है आज झटपट वाली आ, आलू धनिया की सब्ज़ी, क्योंकि थोड़ा सा सुबह का भी सब्ज़ी बचा था तो बट मैंने बना दिया एक और सब्ज़ी, तो आलू आलू धनिया की सब्ज़ी और रोटी और न्यूट्रेला की सब्ज़ी, ये हमारा डिनर है। और आज का ब्लॉग अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और बने रहे मेरे साथ। और इंटरेस्टिंग व्लॉग्स आपको देखने को मिलेगा तो बेल आइकन भी प्रेस कर ले, जब भी मैं नया व्लॉग डालूँ तो आपको पता चल जाएगा। चलिए गाइस, बाय बाय।
तो यहाँ पे मैंने ये तो जो बर्नर्स था ना, जैसे मुझे वो जो आए थे सर्विस देने के लिए, मैंने उसी की तरह फॉलो किया। यहाँ पे विनेगर और सोडा डाल के इसको फुला दिया था तीनों बर्नर। तो यहाँ पे देखिए अच्छा से झाग हो रहा है। तो इसी तरह से क्लीन कर लेंगे तो बहुत आसानी से क्लीन हो गया। जो भी थोड़ा बहुत इधर उधर उसमें गिरता है ना तो वो जम जाता है, तो उससे हो सकता है कि आपका बर्नर में से पूरा गैस निकल के बाहर ना आए, मतलब जले ना अच्छे से। तो ये प्रोसेस आप कर सकते हैं पंद्रह दिन में एक बार। तो मैंने यहाँ पे आज किया। तो ये इस तरह से आप अपना बर्नर, गैस बर्नर का जो ऊपर का पार्ट होता है ना, ये इस तरह से इसको क्लीन कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, एकदम ही एकदम ही चमक के वाइट नहीं हो जाएगा ये, बट हाँ आपको क्लीन करना है वो इम्पोर्टेंट है। जो दिखाता है कि एकदम ही चक चक चकमका गया, एकदम जैसे ख़रीदा था ब्रास उस कलर में आ गया, तो मुझे नहीं लगता है कि वैसा होगा। बट हाँ अपना हमारा काम है कि इसको साफ़ करना, तो थोड़ा बहुत जो गंदगी जम जाता है वो अच्छे से निकल जाएगा और आपका जो गैस का जो गैस जो निकल रहा है ना बर्नर से, वो अच्छे से निकलेगा, प्रॉपरली प्रोपोर्शनेटली निकलेगा। तो इस तरह से आप अपना गैस का बर्नर आराम से क्लीन कर सकते हैं। जिस तरह से मुझे ये सर्विस वाले बताए थे मैंने वही किया। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। बाय।